नमस्कार दोस्तो फुड फ्लेवर ट्रेवल्स के मसालेदार तरीदार एपिसोड में आपका स्वागत है तो आज हम टेस्ट करने हैं नासिक की एक एकदम बढ़िया मिसर्ड जो की है सोहम मिसर्ड सोहम मिसर्ड स्थित है मश्रूड और मकमालाबाद लिंक रोड पे यह मिसर्ड यह एरिया में काफी पॉपिलर है और कई सालों से यह काफी लजजदर मिसर्ड यहां पे सेर्व करते हैं और इनका प्राइस भी रिजनेबल है यहां पारसल और बैठने की अलग वेवस्ता है गर्मा गरम तरी वाली मिसर्ड की कुछ बात ही अलग है और इसकी खुशबू तो वहां क्या ही बाया करो इसके इनकी प्राइसिंग भी काफी रिजनेबल है और काफी यूथ और फैमिलीज दोनों ही आके यहां पे मिसर्ड का जायका लेते हैं यह काफी हमबल लीटरी है तो ज्यादा लाइविश एमबियन से आप एकस्पेक्ट मत कीजिए आप देखी सकते कितनी बड़ी आए ग्रेव और लोग काफी वहाँ पे ट्रेक्ट करते हैं और फिर जाते वक्त यह मिसर्ड का आस्वाद ले के जाते हैं तो वीकेंड आपको हमेशे ही यहां पे रोश मिलेगी नासिक के लोगों का मिसर के प्रति काफी लगा हुए मैं कहूंगा और यहां पे हर वीकेंड प्लाइंस में मिसर को ज़रूर इंक्लूड किया जाता है लाइफ की फिलोसोफी काफी सिंप्लिफाइड है वीक डेस पे आप काम करो और फ्रेंड्स के साथ फैमिली के साथ वीकेंड पे एक हाद ट्रिप करो और यह मिसर का अस्वाद लो खास करके थंडी का मोसम है और जो बरसात है उसमें तो खाने का कुछ अलग ही लेवल का मज़ा है और ये मेरे दोस्त ने रेडी की मिसड की प्लेट कांदा लिम्बू मारके तो हमारी मिसड यह आ चुकी है यहाँ पर आप देखें तो मटकी है जो की मोट है सेव है, तरी है, रस्सा है साथ में लिज़त का पापड है, पाव है, प्याज है और दही है तो ये मिसड देखें तो काफी मुह में पानी आ रहा है, अभी ट्राइ करके देखते है ये लाल तरी वाली मिसड है यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर दो प्रकार की सेव होती है एक थोड़ी से मोटी और एक पतली, इसके वज़े से मिसड को एक टेक्शर आता है और इसको खाने की एक सही तकनिक है कि आप सारे इंग्रेडनेस पहले मिक्स कर ले तो आप अपने हिसाब से रस्सा और तरी एडजेस कर सकते है अब यह एक पाइट लेके देखते है बहुत बड़ी है स्पाइसे है और मसाल एकदम परफेट है बहुत सही टेस्ट है इसके तो हमने तो काफी एंजॉय किया यहां आके मैं और मेरी दोस्त अभी यह मिसर खतम करते हैं तो आपकी फेवरेट मिसर हमें ज़रूर बताइए मिलेंगे अगले मनरणजक एपिसोड में तब तस अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए जैन दोस्तों